हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper में। सो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी को पता है कि बीएड प्रवेश परीक्षा 2023 के लिए आवेदन प्रक्रिया कल से शुरू हो गई है, ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो गया है दोस्तों। दोस्तों सरकारी सीट की आस रखने वाले छात्र, तैयारी करने वाले छात्रों के लिए दोस्तों कंपटीशन टफ होता नज़र आ रहा है दोस्तों। इस बार भी रिकॉर्ड तोड़ आवेदन आए हैं। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि कितने टोटल सीटें हैं, टोटल पूरे उत्तर प्रदेश में प्राइवेट कितनी सीटें हैं और कितनी गवर्नमेंट सीट है, कितना टफ रहेगा कंपटीशन, कितनी आपको मेहनत करनी रहेगी और सरकारी सीट अगर पाना है तो किस तरीके से, किस दिशा में आप तैयारी करें जो आपको आसानी से गवर्नमेंट सीट मिल जाए। वीडियो को पूरा एंड तक देखें। वीडियो अगर हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हो और बीएड प्रवेश परीक्षा की तैयारी करना चाहते हो तो हमारे चैनल पर लाइव क्लासेस भी चलाई जाती है, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। आप लोग हमारे चैनल में जुड़ जाएंगे और हमारे चैनल पर तैयारी कर सकते हैं जुड़ के। साथ ही साथ दोस्तों बीएड प्रवेश परीक्षा के फॉर्म भरने में या बीएड प्रवेश परीक्षा के एलिजिबिलिटी या कोई भी डाउट हो, आपको कुछ पूछना है बीएड के रिगार्डिंग, तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो। Instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है अपना, या फिर ये मेरा यूज़र आईडी, आप इसको सर्च करके मुझे वहाँ पर Follow करके मैसेज कर सकते हो। देख सकते हैं दोस्तों, बीएड पहले दिन से होड़ चार हज़ार आठ सौ अट्ठावन छात्रों ने भरे फॉर्म। जी हाँ दोस्तों, 615 ने फीस भी जमा कर दी है। 10 मार्च तक बुंदेलखंड विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जाकर कर सकेंगे आवेदन। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आ, कल सुबह 10 बजे से बीएड प्रवेश परीक्षा 2023 के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है दोस्तों। और पहले दिन ही दोस्तों रिकॉर्ड तोड़ आवेदन देखने को मिला है और इससे ये साफ पता चल रहा है कि इस बार भी दोस्तों रिकॉर्ड तोड़ आवेदन आने वाला है। अगर हम पिछले पिछले साल की बात करें दोस्तों तो पिछले साल साढ़े छः लाख आवेदन आए थे। जी हाँ, साढ़े छः लाख आवेदन आए थे, जो कि अपने आप में हाईएस्ट था, अब तक का हाईएस्ट था पिछले साल का रिकॉर्ड। लेकिन इस बार लग रहा है कि इस बार ये रिकॉर्ड भी टूटने वाला है और सात लाख से ज़्यादा आवेदन आने वाले हैं दोस्तों। अगर हम बात करें दोस्तों कुल सीटों की संख्या, तो यहाँ पर आप लोग सरकारी और सहायता प्राप्त कुल के मिलाकर कुल बीएड की ढाई लाख सीटें हैं। सरकारी और प्राइवेट मिलाकर कुल ढाई लाख सीटें पूरे प्रदेश में हैं। अब अगर हम बात करें दोस्तों कि टोटल सरकारी सीटें कितनी हैं, तो सरकारी सीटें मतलब नाम मात्र मुश्किल से दस से बारह हज़ार केवल सरकारी सीटें हैं और बाकी के बाकी दो लाख प्लस जो सीटें हैं वो प्राइवेट सीटें हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भैया कंपटीशन अब आप खुद देख सकते हैं कि अगर सात लाख के करीब बच्चे आवेदन कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, और और ज़्यादातर बच्चे सोचते हैं कि मुझे गवर्नमेंट सीट मिल जाए, सरकारी सीट मिल जाए, और सात लाख में आपको टॉप टेन टॉप टेन थाउजेंड में आना है, ठीक है, टॉप टेन थाउजेंड में आना है सात लाख बच्चों में से, तो आपको कितना टफ कंपटीशन देना पड़ेगा ये आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो कि ढाई लाख सीटें प्राइवेट टोटल हैं, जिसमें से दस से बारह हज़ार कुल प्राइवेट गवर्नमेंट सीटें हैं, बाकी सारी प्राइवेट सीटें हैं। तो भैया अगर आप सर, सरकारी सीट चाहते हो, मिल सकता है, सरकारी सीट मिल सकता है, लेकिन किन छात्रों को? जो छात्र सही दिशा और सही रणनीति बनाकर तैयारी करेंगे, इस दो महीने का यूटिलाइज करेंगे और अपने पढ़ाई में फोकस्ड रहेंगे और एक अच्छे नियम से तैयारी करेंगे, तो उनको जरूर करने गवर्नमेंट सीट मिलने वाली है। देखिए तैयारी करने का सही तरीका है, सबसे पहले आप पिछले दस साल का पेपर उठा के उसको सॉल्व करो, ठीक है। और इसके साथ साथ दोस्तों सभी सब्जेक्ट के नोट्स बनाइए, नोट्स के द्वारा तैयारी करें। अब देखिए बहुत सारे बच्चे नोट्स नहीं बना पाते हैं, नोट्स में समय भी जाता है उनका, या क्लास देखते हुए नोट्स नहीं बना पाते हैं, या उनको ये नहीं समझ में आता क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं इंपॉर्टेंट है, क्या नोट करूँ क्या ना नोट करूँ, लास्ट डेज में क्या पढ़ूँ, परीक्षा के अंतिम दिनों में क्या पढ़ना है मुझे क्या नहीं पढ़ना है, तो ये चीज़ें आपको नहीं समझ आती। इसलिए मैंने एक बहुत ही अच्छा क्रैश कोर्स तैयार किया गया जिसकी कीमत नाम मात्र रखा है मात्र एक सौ पचहत्तर रुपया। जी हाँ, वन सेवेंटी फाइव रुपीज़, किताब से भी कम कीमत पे कोर्स तैयार किया है दोस्तों। इसमें आपको सारे सब्जेक्ट के नोट्स मिल जाएंगे, Hindi, GK, reasoning, stream subject दोस्तों। और ये निचोड़ चीज़ें हैं, पिछले दस वर्षों से जो प्रश्न पूछे गए हैं उनके अकॉर्डिंग नए क्वेश्चन तैयार किए गए हैं। इसके साथ साथ आपको दस साल के अलग, दस साल के अलग से original question paper with detail solution provide किया जा रहा है। आपको क्वेश्चन पेपर ढूंढने की जरूरत नहीं है, डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। अगर आप गूगल वगैरह से डाउनलोड कर रहे हो बीएड का पेपर, तो भैया बहुत ही ज़्यादा वो नुकसान करेगा आपको, बहुत ही ज़्यादा आप गलत कर रहे हो, क्योंकि गूगल पे अलग अलग परीक्षा के बीएड का बता के दे देते हैं, पेपर डाउनलोड हो जाता है और बच्चे सोचते हैं बीएड का पेपर है। तो ये चीज़ सबसे गलत है। हमारे द्वारा बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार किया गया question paper with detail solution के साथ में है। सिर्फ पाँच सौ छात्रों के लिए मात्र वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ में ऑफर है। आपको इस नोट्स को लेना है तो इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप पर मैसेज करना है कि सर मुझे आपका बीएड एंट्रेंस का नोट चाहिए, कैसे हमें मिलेगा और कैसे हम आपको पेमेंट करेंगे दोस्तों। तो सारी जानकारी जैसे ही आप इस पर मैसेज करोगे इतना चीज़ें, तो आपको तुरंत सारी जानकारी व्हाट्सएप पर शेयर कर दी जाएगी, कैसे आपको नोट्स मिलेगा और कैसे आपको पेमेंट करना है। तो भाई अगर इस बार आपको सरकारी सीट चाहिए तो आप सही दिशा में सही रणनीति बनाकर तैयारी करो। अगर केवल किताब और क्लास पे डिपेंड हो ना तो कभी आपको अच्छा अंक नहीं मिलेगा, आप एवरेज अंक पाएंगे। और अगर आप बेस्ट कॉलेज चाहते हो, देखिए नहीं गवर्नमेंट में हो रहा है, फिर भी आप इतना अंक तो लेकर आइए कि आपकी एक अच्छे कॉलेज में, बेस्ट प्राइवेट कॉलेज में हो जाए, आसपास के कॉलेज में हो जाए, आपके डिस्ट्रिक्ट में हो जाए। खासकर लड़कियों के लिए दूर जाना दिक्कत हो जाती है, तो उनको उनको चाहिए कि अपने डिस्ट्रिक्ट में, अपने घर के, अपने अपने ज़िले में जो कॉलेज हो वो मिल जाए। तो उसके लिए भी हमें मेहनत करनी पड़ेगी, अच्छी रैंक लानी पड़ेगी। और रैंक के वाइज, रैंक वाइज ही कॉलेज अलॉट होता है, ठीक है। रैंक जैसी रहेगी वैसी कॉलेज मिलेगा आपको। तो रैंक अच्छा बनाना है तो आपको नंबर अच्छा लाना पड़ेगा, और नंबर अच्छा लाना है तो मेहनत करना पड़ेगा सही दिशा से। मेहनत तो सब करते हैं, स्मार्ट स्टडी की ज़रूरत है। तो आप इस कोर्स को जरूर परचेज करें। आप जहां चौदह सौ रुपये का फॉर्म भर रहे हैं, वहीं अगर आप एक सौ पचहत्तर रुपये का अपने पढ़ाई के लिए कुछ इन्वेस्ट कर दोगे ना, तो ज़रूर आपका बेस्ट मार्क्स आने वाले हैं और आपको एक बेस्ट कॉलेज मिल जाएगा।
यूपी का। आपको इस नंबर पे व्हाट्सएप पर मैसेज करना है कि सर मुझे नोट्स चाहिए, कैसे मिलेगा और कैसे पेमेंट करना है, सारी जानकारी आपको इस नंबर पे व्हाट्सअप की जाएगी, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं क्लासेस की दोस्तों। तो क्लासेस मेरे चैनल पे बिल्कुल फ्री चलाई जा रही है, देख सकते हैं हिंदी की, जीके की, इसके साथ साथ दोस्तों टॉपिक वाइज भी क्लासेस आपको मिल जाएगी, संविधान की, इतिहास की, ये सारी क्लासेस आपको बिल्कुल फ्री है। लाइव डेली कराया जाता है सुबह सात बजे और शाम सुबह ग्यारह बजे और शाम सात बजे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर जुड़ के तैयारी करना चाहते हो तो सिंपली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में एक बेल का आइकन आएगा, उसको आपको ऑल पे सेट कर देना है, बस हमारे क्लास में ज्वाइन हो जाओगे और आपको लाइव क्लासेस मिलने लगेगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना। इसके साथ साथ दोस्तों अगर आप बीएड प्रवेश परीक्षा का फॉर्म भरने जा रहे हो तो मैंने कैसे फॉर्म को भरना है इसकी भी एक वीडियो बना दिया है, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताया है, रजिस्ट्रेशन से लेकर फाइनल प्रिंट तक आप घर बैठे अपने मोबाइल से कैसे फॉर्म भर सकते हो, इसके लिए यह एक वीडियो बना दिया है दोस्तों, इस वीडियो को देख लेना। मैं लिंक यहाँ पर दे रहा हूँ ऊपर भी, या फिर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक पिन कर दे रहा हूँ। आप एक बार फॉर्म कैसे फिल करना है ये देख लेना, उसके बाद ही साइबर कैफे पे जाना या खुद से भरना, ठीक है। अगर साइबर कैफे भी जा रहे हो आप फॉर्म फिल करने, तब भी अगर आप फॉर्म को देखे रहेंगे किस तरीके से भरना है, तो अगर साइबर कैफे वाले कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप उसको बता सकते हो, हमारी वीडियो को देख के उनको समझा सकते हो कि इस कॉलम में ये भरना है, क्योंकि भैया इतना महंगा फॉर्म है, अगर एक भी गलती हो जाती है तो बच्चा का साल बर्बाद हो जाता है, पैसा तो बर्बाद होता ही होता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्त सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। तो तैयारी में जुट जाइए दोस्तों, इस कोर्स को परचेज कर लीजिए और पढ़ना शुरू कर दीजिए। डेली लाइव क्लास में ज्वाइन होइए, सुबह ग्यारह बजे और शाम सात बजे क्लास चलती है। और अगर आपको बीएड प्रवेश परीक्षा में के फॉर्म में कोई समस्या आ रही है दोस्तों, तो आप समस्या पर इस नंबर पर कर सकते हैं संपर्क। दोस्तों बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए फॉर्म भरने में यदि छात्र छात्राओं को कोई समस्या आती है तो नियंत्रण कक्ष के फ़ोन नंबर इतने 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 तीन नंबर दिया गया है, इस पर संपर्क कर सकते हैं। नियंत्रण कक्ष का समय समन्वयक डॉक्टर सुनील त्रिवेदी को बनाया गया है, उनका मोबाइल नंबर भी यहाँ पर शेयर किया गया है और अधिकारी बनाए बना दिए गए नहीं निकला पत्र। तो भैया देखते हैं, ये तो पहला दिन था, अब देखते हैं अभी तो तीस दिन तीस दिन तक आवेदन चलेगा, देखते हैं कितने आवेदन आते हैं इस बार दोस्तों। और तैयारी हमारे चैनल पर लगातार कराई जा रही है। अगर कुछ मुझसे पूछना है, कुछ बात करना है तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो। और भैया हमारे चैनल के साथ जुड़ जाओ, चैनल पर लाइव क्लासेस चलाइए, क्लासेस का कोई पैसा नहीं, क्लास बिल्कुल फ्री है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कोर्स परचेज कर लो। Thank you.